Good evening students, welcome to SRS IAS and Law Academy. आज की जो हमारी Current Affairs की क्लास होगी वो POLITY से रिलेटेड होगी और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है RECUSAL OF JUDGES। तो इसी के बारे में आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले देखते हैं ये न्यूज़ में क्यों है। Recently, a, a Supreme Court judge recused herself from hearing a writ petition filed by Bilkis Bano against a Gujarat government decision to prematurely release 11 men sentenced to life imprisonment for gang raping her during 2002 riots. तो 2002 में जो रॉयट्स हुए थे उसमें जो बिल्किस बानो वाला जो केस है उसमें जो 11 आदमी जो थे जिनको सेंटेंस किया गया था लाइफ इंप्रिजनमेंट का फॉर गैंग रेपिंग हर, उनको जो है वो जल्दी प्रीमेच्योरली रिलीज कर दिया गया है। तो ये केस जो है वो सुप्रीम कोर्ट के पास गया और जब सुप्रीम कोर्ट के पास गया तो वहाँ के जो जज हैं जिन्होंने इनकी पिटीशन जो थी वो सुननी थी, तो उन्होंने खुद को रेक्यूज कर लिया कि वो जो है ये पिटीशन जो है वो नहीं सुन सकती। ठीक है, तो उसी के बारे में हमारी जो है वो आज की क्लास होगी। अब क्योंकि उन्होंने रेक्यूज किया तो देखते हैं सबसे पहले रेक्यूजल जो होता है वो क्या होता है। It is an act of abstaining from participation in an official action, कि खुद को एब्सटेन कर लेना, it is an act of abstaining, खुद को एब्सटेन कर लेना किससे, from participation in an official action, कि खुद को किसी भी ऑफिशियल एक्शन में पार्टिसिपेट करने से खुद को एब्सटेन करने को क्या कहा जाता है, रेक्यूजल। सच एज, अब वो ऑफिशियल एक्शन क्या क्या हो सकता है, लीगल प्रोसीडिंग हो सकती है due to conflict of interest, interest of the presiding court official और एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर। ठीक है, तो इस वजह से कोई भी जज जो है वो खुद को रेक्यूज जो है वो कर सकता है। अब रेक्यूजल के रूल्स क्या क्या होते हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहले there are no formal rules governing recusal, इसके लिए कोई भी फॉर्मल रूल्स जो है वो नहीं होते हैं, लेकिन through several Supreme Court judgments have dealt with the issue. तो इस, उसके थ्रू जो है वेरियस रूल्स जो है वो कोई भी फॉर्मल रूल नहीं है, लेकिन इसके ऊपर जो वेरियस जजमेंट जो है वो आ चुकी हैं, जैसे कि Ranjit Thakur versus Union of India 1987। The Supreme Court held that the test of likelihood of the bias is the responsibleness of the appreciation in the mind of the party. The judge need to look at the mind of the party before him and decide that he is biased or not. तो सबसे पहले जज जो है उनको क्या करना होगा, he has to look at the mind of the party before him. ठीक है, तो जो, जो पार्टी जो है वो क्या सोचती है उनके माइंड्स में जज को देख, देखना होगा, then decide करना होगा कि वो बायस्ड है या फिर नहीं है। अब रीजन क्या क्या हो सकते हैं रेक्यूजल के। When there is a conflict, conflict of interest, a judge can withdraw from hearing a case. अगर जो है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो तो उस केस में जज जो है वो कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं कि वो केस जो है वो नहीं सुन सकते। To prevent creating a perception that he carried a bias while deciding the case, ताकि इस चीज को प्रिवेंट किया जा सके, इस परसेप्शन को प्रिवेंट किया जा सके कि वो जो है डिसीजन देते टाइम जो है वो बायस्ड थे। तो इस वजह से जजेस जो है वो खुद को रेक्यूज जो है वो कर सकते हैं।
The conflict of interest can be in many ways. अब कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो क्या होगा उसके बारे में देखते हैं। Having a prior और पर्सनल एसोसिएशन विद द पार्टी, अगर जज जो है उनका प्रायर या पर्सनल एसोसिएशन हो किसी पार्टी के साथ जो केस में इन्वॉल्व है, तब जज जो है उसको कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में इंक्लूड किया जाएगा। उस टाइम पे जज जो है खुद को रेक्यूज कर सकते हैं। उसके अलावा कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में और क्या-क्या चीजें आएँगी। If a जज appeared for one of the parties involve in a case, अगर वो किसी एक पार्टी की तरफ से अपीयर हो चुके हों किसी केस में। उसके अलावा ex parte communication with lawyers और नॉन लॉयर्स, अगर वो लॉयर्स या फिर नॉन लॉयर्स के साथ जो है इस, इस बारे में कम्युनिकेट जो है वो कर चुके हों। उसके अलावा an appeal is filed in Supreme Court against the judgment of a high court that may have been delivered by Supreme Court जज when he was in the high court. तो अगर कोई जज जो है सुप्रीम कोर्ट में जा चुके हों लेकिन उन्होंने इससे पहले जो है हाई कोर्ट में उसी केस के ऊपर जजमेंट जो है वो दी हो और दोबारा उनके पास वही केस सुप्रीम कोर्ट में आ जाए, तब वो जज जो है खुद को रेक्यूज जो है वो कर सकते हैं। In a matter of company in which he hold share unless he has disclosed his interest and there is no objection to it. अगर किसी ऐसी कंपनी का केस जो है किसी जज के पास आ जाए जिस, जिस कंपनी के शेयर्स जो है उस जज के पास हों, तब भी वो खुद को जो है रेक्यूज जो है वो कर सकते हैं उस केस की हियरिंग को सुनने के लिए। The practice stem from the cardinal principle of due process of law that nobody can be जज इन हर ओन केस, कि जज जो है वो, अ, जो जजेस जो होते हैं वो अपनी केस में जज जो है वो नहीं बन सकते, जिसको ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ कहा जाता है। तो ये रेक्यूजल की, अ, जो प्रैक्टिस है ये वहाँ से आती है। Any interest or conflict of interest would be a ground to withdraw from a case since a judge has a duty or, uh, duty to act fair. ठीक है, तो इस, इन सब केसेस में कोई भी इंटरेस्ट हो, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो, तो इस केस में जजेस जो है वो, अ, विड्रॉ कर सकते हैं किसी भी केस की हियरिंग सुनने के लिए, ताकि उसका जो, अ, फैसला जो है वो फेयर तरीके से कोई दूसरा जज जो है वो दे सके। अब देखते हैं रेक्यूजल का प्रोसेस जो होता है वो क्या होता है। डिसीजन टू recusal generally come from जज हिमसेल्फ। तो जो डिसीजन होता है रेक्यूजल का वो जज की तरफ से ही आता है generally, as it rests, rest on the conscience and discretion of the judge to disclose any potential conflict of interest. Some judges orally convey to the lawyers involved in the case their reason for recusal. कुछ जजेस जो होते हैं वो ओरली कन्वे कर देते हैं कि वो जो ये केस जो है वो नहीं सुन सकते क्योंकि वो रेक्यूज कर रहे हैं, वो अपने रिक्यूजल का रीजन जो है वो लॉयर्स को बता देते हैं। कुछ नहीं बताते, कुछ जो होते हैं अपना रीजन जो होता है अपने ऑर्डर में वो बता देते हैं। ठीक है, अब in some circumstances lawyers and parties in the cases bring it up to the जज। Once the request is made for recusal, the decision to res-, uh, recuse or not rest with the judge. तो कई बार क्या होता है कुछ सर्कमस्टांसेस में लॉयर्स जो होते हैं या पार्टीज जो होती हैं वो केस लेके आते हैं जज के पास, और एक बार जब रिक्वेस्ट उनको बता दी जाती है कि क्या वो रिक्यूज कर लें, तो उसका डिसीजन भी जो होता है वो जज के पास ही होता है कि क्या वो इस चीज से, से रिक्यूज कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे। While there are some instances where judges have recused even if they do not see a conflict, but only because such an apprehension was cast.
There have also been several cases where judges have refused to withdraw from a case. बहुत से केसेस ऐसे भी हुए हैं जब जजेस ने रिफ्यूज कर दिया कि वो जो है विड्रॉ नहीं करेंगे इस केस से, मतलब खुद को रेक्यूजल देने से लिए, देने के लिए उन्होंने मना कर दिया। ऐसे भी बहुत से केसेस जो हैं वो देखे गए हैं। If a जज rescues sorry recuses the case is listed before the chief justice. अगर जज जो है वो रेक्यूज कर देते हैं तो जो केस जो होता है वो चीफ जस्टिस के पास जाता है और वो जो होते हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वो क्या करते हैं, एक फ्रेश बेंच जो है वो अलॉट करते हैं उस पर्टिकुलर केस के लिए। उसके अलावा कंसर्न्स देख लेते हैं, रेक्यूजल के कंसर्न्स जो है वो क्या क्या है। Undermining judicial independence, it allows litigants to cherry pick up bench of their own choice which impairs judicial fairness. तो इस वजह से क्या हो सकता है कि जो लिटिगेंट्स जो होते हैं वो अपनी मर्जी का बेंच जो है वो चूज कर लेते हैं, जिस वजह से क्या होगा कि जुडिशियल फेयरनेस जो है वो इंपेयर होगी। Also the purpose of recusal in these cases undermine both independent and impartiality of the जजेस। उसके अलावा डिफरेंट इंटरप्रिटेशन जो है रेक्यूजल की वो देख लेते हैं। As there are no rules to determine whether the judges could recuse themselves in the in these cases, there are different interpretation of the same situation. Delay हो जाता है प्रोसेस में। Some request for recusals are made with the intent to inter, uh, intimidate the court or to get better or inconvenient judges. कई बार ऐसी रिक्वेस्ट जो है वो जानबूझ के डाल दी जाती है ताकि जो प्रोसेस जो है उसमें डिले हो जाए या फिर कोई ऐसा जज उनको मिल जाए जो, जो मुजरिम जो है उनके लिए कन्वीनियंट हो। And to obfuscate the issues or to cause obstructions and delay in the proceeding or in any way frustrate or obstruct the course of justice. ठीक है, तो ये, ये भी सारे जो हैं ये आपके कंसर्न्स आ जाते हैं रेक्यूजल में। तो आज की जो हमारी क्लास थी वो RECUSAL OF JUDGES के बारे में थी। इस क्लास के जो नोट्स हैं वो आपको सेंड कर दिए जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे, और जो हमारे वेरियस व्हाट्सएप ग्रुप्स जो हैं वहां पे भी इसके नोट्स जो हैं वो आपको सेंड कर दिए जाएंगे। उसके अलावा हमारे कोर्सेज के बारे में इंफॉर्मेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पे दिए नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो आज की जो क्लास थी वो यहीं तक थी। Thank you so much.